अगले 15 दिनों में मध्य प्रदेश में 17 तारीख को चुनाव है। Congress का महाजनसंपर्क अभियान और 125 प्लस लक्ष्य महान, ये ताबड़तोड़ कैंपेन होने वाली है। हम फ्रंट फुट पर ये चुनाव सारा लड़ रहे हैं और हमारी कोशिश ये है कि हम 230 विधानसभाओं को टच कर सकें। अगले 15 दिनों में 17 रैली हमारे प्रेसिडेंट, हमारे नेता राहुल जी, हमारी नेत्री प्रियंका जी करेंगी। इसके अलावा करीब 70 रैली कमलनाथ जी करेंगे, करीब 60 रैली दिग्विजय सिंह जी करेंगे, करीब 30 रैली सुरजेवाला जी करेंगे और उसके अलावा जो मध्य प्रदेश के वरिष्ठ नेतागण हैं वो सब रैलियां करेंगे, वो सब जनसंपर्क करेंगे। कोशिश है 230 विधानसभाओं तक पहुंचने की, अपने वचन पत्र, अपनी बात, अपनी मध्य प्रदेश की संयोजना को पहुंचाने की और सरकार को कटघरे में खड़ा कर कर उनकी जवाबदेही तय करने की।
BJP नेता कह रहे हैं कि इतने बुजुर्ग नेता हुए कमलनाथ, 70-70 रैली, इतनी रैलियां कैसे कर पाएंगे इनके तमाम राष्ट्र।
मुझे ऐसा लगता है भारतीय जनता पार्टी जितना इस तरह की ओछी गंदी राजनीति करे, जितना कमलनाथ जी को अपशब्द बुलाए, जिस तरह से उनकी उम्र या उनके स्वास्थ्य का मजाक उड़ाए, उतना अच्छा है, क्योंकि दिखता है कि उनके पास मुद्दे नहीं हैं, क्योंकि दिखता है कि उनके पास ना ओजस है ना मुद्दा है, बिल्कुल दिशाविहीन दिखते हैं, क्योंकि दिखता है कि राजनीति का ये गंदा विद्रूप है जो होना नहीं चाहिए। मुझे ऐसा लगता है कमलनाथ जी की कार्य क्षमता पर, उनकी कुशल क्षमता पर, उनकी समझदारी पर जितना भारतीय जनता पार्टी सवाल उठाए उतना अच्छा है, क्योंकि यही उनको बहुत भारी पड़ेगा।
विपक्ष पर जिस तरीके से कार्रवाई हो रही है और केजरीवाल पर जिस तरीके से ईडी ने समन भेजा है, उनका कहना है, आज वो मध्य प्रदेश दौरे पे थे, रैली की, उन्होंने कहा कि मुझे पता नहीं है कि जब रिजल्ट आएंगे मैं जेल में रहूंगा या बाहर रहूंगा।
मुझे ऐसा लगता है कि जब जब भारतीय जनता पार्टी संकट में होती है, और वो पांचों राज्यों में, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, मिजोरम में भयंकर संकट में झोला उठने वाला है 2024 में भी, तब तब वो अपने सबसे प्रबल घटक दलों को ईडी, सीबीआई, इनकम टैक्स को याद करती है और एजेंसीज का दुरुपयोग करती है प्रतिशोध की गंदी राजनीति के लिए, लोगों को परेशान और प्रताड़ित करने के लिए। मेरा अपना मानना है कि ये इन्होंने हिमाचल में किया था, यही इन्होंने कर्नाटका में किया था और लोगों ने बड़े प्रचंड बहुमत से हमें जिताया था। ये और करें, इनकी घबराहट, बौखलाहट और डर और सामने आएगा।
एथिक्स कमेटी से वॉकआउट किया है विपक्ष की आपने।
एथिक्स कमेटी रमेश बिधूड़ी को बुला के सवाल जवाब कब करेगी, जिन्होंने सदन में उन शब्दों का प्रयोग किया एक दूसरे सांसद के लिए जो सड़क पे लड़ते हुए दो लफंगे लड़के ना कहें। एथिक्स कमेटी उस व्यक्ति को कब बुलाएगी जिसने एक महिला सांसद और अपने क्षेत्र की महिला विधायक को वैशाली की नगर वधू कहा। एथिक्स कमेटी कब उन मुद्दों की बात करेगी जिन मुद्दों पर एथिक्स आता है। असलियत यह है कि राजा की जान एक तोते में है, उस तोते का नाम अडानी है और जब जब अडानी पर आक्षेप लगते हैं, आरोप लगते हैं, अडानी पर आंच आती है तो मोदी जी विपक्ष की जांच कराने लगते हैं और जांच कराइए। लेकिन असलियत यह है कि आपके तोते की गर्दन अब हमारे हाथ में है और आप और तोता दोनों।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए news 24।